नमस्कार, इस विशेष बुलेटिन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं जया सिन्हा, मेरे साथ है मनीषा और शुरुआत करेंगे इस वक्त की सुर्खियों के साथ। देवभूमि Uttarakhand में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज करेंगे Namami Gange मिशन के तहत छह बड़ी परियोजनाओं का उद्घाटन। रोविंग डाउन द गंगा नामक पुस्तक का करेंगे विमोचन। साथ ही गंगा पर अपनी तरह के पहले संग्रहालय गंगा अवलोकन का भी करेंगे उद्घाटन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और डेनमार्क के प्रधानमंत्री मेटे फ्रेडरिक्सन के बीच डिजिटल द्विपक्षीय शिखर सम्मेलन आपूर्ति श्रृंखला में विविधता लाने पर PM ने दिया जोर। दोनों देशों ने संबंधों को ग्रीन स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप पर ले जाने पर का जताया संकल्प। PM मोदी ने भारत डेनमार्क ऊर्जा पार्क कौशल संस्थान का दिया प्रस्ताव। बिहार में विधानसभा का चुनावी बिगुल बजते ही केंद्रीय चुनाव आयोग जुटा तैयारियों में। आज से राज्य में चुनाव आयोग की टीम तीन दिवसीय दौरे पर करेगी राजनीतिक दलों के साथ बैठक। चुनाव के अहम बिंदुओं पर होगी चर्चा। चुनाव आयोग आज कर सकता है विभिन्न राज्यों में होने वाले विधानसभा उपचुनाव की तारीखों का ऐलान। देश में कोरोना से स्वस्थ होने वालों का आंकड़ा 50 लाख के पार। पिछले 10 दिनों में 11 लाख से अधिक मरीज हुए स्वस्थ। दुनिया भर में कोरोना मामलों की संख्या तीन करोड़ पैंतीस लाख के पार। WHO निम्न और मध्यम आय वाले देशों को करवाएगा सस्ती व उच्च गुणवत्ता वाला एंटीजन रैपिड टेस्ट उपलब्ध। गृह मंत्रालय ने नागालैंड में National Socialist Council of Nagaland के खापलांग गुट पर पांच वर्षों के लिए बढ़ाया प्रतिबंध। एनएससीएन और उसके सभी गुट सहयोगी संगठन गैर कानूनी संगठन घोषित। और बंबई उच्च न्यायालय अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत मौत मामले में आज कर सकता है मुख्य आरोपी रिया और भाई शौविक की जमानत याचिका पर फैसला। वहीं कोर्ट में फिल्म अभिनेत्री कंगना रनौत के दफ्तर तोड़े जाने के मामले में संजय राउत करेंगे हलफनामा दाखिल। खबरों को विस्तार से देख लेते हैं। आज का दिन पहाड़ी राज्य Uttarakhand के लिए काफी अहम है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए आज सुबह 11 बजे Namami Gange मिशन के तहत छह मेगा परियोजनाओं का उद्घाटन करेंगे।
इन परियोजनाओं में अड़सठ मिलियन लीटर प्रतिदिन की क्षमता वाले एक नए एसटीपी यानी सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट का निर्माण, हरिद्वार में जगजीतपुर में स्थित 27 एमएलडी क्षमता वाले एसटीपी का उन्नयन और हरिद्वार में ही सराई में 18 एमएलडी क्षमता वाले एसटीपी का निर्माण शामिल है। जगजीतपुर का अड़सठ एमएलडी क्षमता वाला एसटीपी सार्वजनिक निजी भागीदारी से पूरी की गई पहली हाइब्रिड एन्युटी मॉडल वाली परियोजना है। ऋषिकेश में लक्कड़घाट पर 26 एमएलडी क्षमता वाले एक एसटीपी का भी उद्घाटन किया जाएगा। प्रधानमंत्री चोरपानी में 5 एमएलडी क्षमता वाले एक एसटीपी और बद्रीनाथ में एक एमएलडी तथा शून्य दशमलव शून्य एक एमएलडी क्षमता वाले दो एसटीपी का भी उद्घाटन करेंगे। प्रधानमंत्री मोदी गंगा नदी के कायाकल्प के लिए सांस्कृतिक और जैव विविधता के क्षेत्र में की गई गतिविधियों को प्रदर्शित करने वाले अपने तरह के पहले संग्रहालय गंगा अवलोकन का भी उद्घाटन करेंगे। ये संग्रहालय हरिद्वार के चंडी घाट में स्थित है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और डेनमार्क के प्रधानमंत्री मैटे फ्रेडरिक्सन के बीच सोमवार को वर्चुअल शिखर बैठक हुई। इस अवसर पर जलवायु परिवर्तन के मोर्चे पर भारत के साथ हाथ मिलाते हुए डेनमार्क अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल हो गया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने कोरोना काल की चुनौतियों के बीच समान सोच वाले देशों के साथ आने के महत्व को रेखांकित किया।
पिछले कई महीनों की घटनाओं ने यह स्पष्ट कर दिया है कि हमारे जैसे लाइक माइंडेड देशों का जो एक रूल्स बेस्ड, ट्रांसपेरेंट, ह्यूमैनिटेरियन और डेमोक्रेटिक वैल्यू सिस्टम शेयर करते हैं, साथ मिलकर काम करना कितना आवश्यक है। वैक्सीन डेवलपमेंट में भी लाइक माइंडेड कंट्रीज के बीच कोलैबोरेशन से इस पैंडेमिक से निपटने में मदद मिलेगी। इस महामारी के दौरान भारत की फार्मा उत्पादन क्षमताएँ पूरे विश्व के लिए उपयोगी रही है। हम यही प्रयास वैक्सीन के क्षेत्र में भी कर रहे हैं।
वहीं डेनमार्क के प्रधानमंत्री ने दोनों देशों के बीच 400 साल पुराने ऐतिहासिक रिश्तों की बात करते हुए उम्मीद जताई कि कोविड 19 और जलवायु परिवर्तन जैसे मुद्दों पर मिलकर काम करते हुए अपने लोगों के लिए बेहतर भविष्य बना पाएंगे।
We have had historical bilateral relations for 400 years. Well, not the two of us, but our two countries. And glad that the 400-year anniversary will be marked later on this year uh, on a virtual uh, celebration. This will make our bilateral ties even stronger. Today's summit marks for Denmark a milestone on our bilateral relations, on an important and forward-looking agreement on green strategic partnership.
इस सम्मेलन में प्रधानमंत्री मोदी ने इंडिया डेनमार्क एनर्जी पार्क और इंडिया डेनमार्क स्किल इंस्टीट्यूट बनाने का भी प्रस्ताव किया, ताकि भारत में काम कर रही डेनिश कंपनियों को कुशल कामगार मिल सके। दोनों देश मेक इन इंडिया के तहत भी अपना सहयोग बढ़ाने पर सहमत हुए। वहीं पराली की समस्या से निपटने में भी डेनमार्क की कंपनियाँ भारतीय कंपनियों के साथ काम करेंगी।
The two prime ministers agreed to elevate India-Denmark relations to a green strategic partnership. Our Prime Minister stated that this is a new age partnership and will add a new dimension to our bilateral relations. This will also help to expand economic relations and green growth and strengthen cooperation on addressing global challenges and meet opportunities with focus on the implementation of the Paris Agreement and the UN Sustainable Development Goals. Our Prime Minister also said that the concept of circular economy should be added and time-bound action plan needs to be drawn up.
और बिहार विधानसभा चुनाव की तैयारियों की समीक्षा करने के लिए निर्वाचन आयोग की टीम आज से राज्य के तीन दिवसीय दौरे पर जा रहा है। बिहार में विधानसभा का चुनावी बिगुल बजते ही केंद्रीय चुनाव आयोग अपनी तैयारियों में जुट गया है। ये टीम आज शाम पटना पहुंचेगी। आज ही निर्वाचन पदाधिकारी और पुलिस अधिकारियों के साथ केंद्रीय चुनाव आयोग की टीम की मीटिंग होगी। चुनाव के महत्वपूर्ण बिंदुओं पर इस मीटिंग में चर्चा होनी तय है। इसके बाद केंद्रीय चुनाव आयोग की टीम 30 सितंबर को गया जाएगी, जिसके बाद में राजनीतिक दलों के साथ बैठक करेगी। इसके साथ ही चुनाव आयोग आज देश के विभिन्न राज्यों में होने वाले विधानसभा उपचुनाव की तारीखों का ऐलान भी कर देगा।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में रक्षा खरीद परिषद यानी कि डीएसी की अहम बैठक हुई। बैठक में सशस्त्र बलों द्वारा करीब 22 अरब 90 करोड़ रुपए के विभिन्न उपकरणों और हथियारों की खरीद के प्रस्तावों को मंजूरी दे दी गई। इनमें घरेलू उद्योग के साथ साथ विदेशी वेंडरों से की जाने वाली खरीद के प्रस्ताव भी शामिल हैं। भारतीय कंपनियों से खरीद की श्रेणी के तहत static H F trans receiver set और smart anti air field weapon खरीदने की स्वीकृति दी गई है। एचएफ रेडियो सेट से थल सेना और वायुसेना की क्षेत्रीय इकाइयों के लिए संचार सुविधा बाधा रहित होगी। इस खरीद पर लगभग पाँच अरब चालीस करोड़ रुपए खर्च होंगे। Smart anti air field weapon की खरीद पर लगभग नौ अरब सत्तर करोड़ रुपए खर्च होंगे। इससे नौसेना और वायुसेना की मारक क्षमता बढ़ेगी। सेना की अग्रिम इकाई को मजबूत बनाने के लिए एसआईजी, एसयूईआर असॉल्ट राइफलें खरीदने के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है। इन राइफलों की खरीद पर लगभग सात अरब अस्सी करोड़ रुपए खर्च होंगे। कोरोना के खिलाफ सरकार के सख्त कदमों की मदद से बेहतर नतीजे सामने आ रहे हैं। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के मुताबिक देश में कोरोना वायरस महामारी से संक्रमित लोगों में से अब तक पचास लाख सोलह हजार से ज्यादा मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। देश में रिकवरी रेट बढ़कर बयासी दशमलव पाँच आठ प्रतिशत हो गया है। देश में कोविड से मृत्यु दर घटकर एक दशमलव पाँच सात प्रतिशत रह गई है, जो विश्व में सबसे कम दर वाले देशों में शामिल है। भारत में कोरोना वायरस संक्रमित मरीजों के ठीक होने की संख्या जो जून में एक लाख थी, वह सितंबर में तेजी से बढ़कर पचास लाख तक पहुँच चुकी है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के ट्वीट कर कोविड 19 के खिलाफ भारत की सफलता को रेखांकित किया है। इसके मुताबिक तीन जून को भारत में कोविड 19 से ठीक होने वाले मरीजों की संख्या एक लाख थी, जो 28 सितंबर को 50 लाख पहुँच गई। यही नहीं, हर दिन कोरोना से ठीक होने वाले मरीजों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। पिछले 10 दिनों में 11 लाख से अधिक मरीज स्वस्थ हुए हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने नागालैंड में National Socialist Council of Nagaland के खापलांग गुट पर पचास पर पाँच वर्षों के लिए प्रतिबंध बढ़ा दिया है। गृह मंत्रालय ने कहा है कि एनएससीएन गैरकानूनी और हिंसक गतिविधियों में लिप्त रहा है और वह भारत सरकार और नागालैंड, मणिपुर तथा अरुणाचल प्रदेश की सरकारों की शक्तियों की अनदेखी कर रहा है और लोगों में आतंक तथा दहशत फैला रहे हैं। ये समूह अन्य गैरकानूनी संगठनों के साथ तालमेल बढ़ा रहा है और कारोबारियों, सरकारी अधिकारियों एवं अन्य नागरिकों के फिरौती के लिए अपहरण तथा जबरन वसूली में लिप्त है।
गृह मंत्रालय की एक अधिसूचना में कहा गया है कि गैर कानूनी गतिविधि रोकथाम कानून उन्नीस सौ सड़सठ की धारा तीन की उपधारा आई के तहत प्रदत्त अधिकारों का इस्तेमाल करते हुए केंद्र सरकार National Socialist Council of Nagaland Khaplang और उसके सभी गुटों, सहयोगी संगठनों को गैर कानूनी संगठन घोषित करती है। अभिनेता सुशांत सिंह की मौत के मामले की जांच में सामने आए ड्रग्स मामले में गिरफ्तार रिया चक्रवर्ती और उसके भाई शौविक की जमानत याचिका पर बॉम्बे हाईकोर्ट में आज सुनवाई होगी। उन्हें 9 सितंबर को ड्रग्स लेने और उसके खरीद फरोख्त के आरोपों में गिरफ्तार किया गया था और फिलहाल वह 6 अक्टूबर तक न्यायिक हिरासत में है। इससे पहले दो निचली अदालतों ने रिया और शौविक समेत अन्य आरोपियों की जमानत याचिका ये कहते हुए खारिज कर दी थी कि जांच के इस मोड़ पर इनको जमानत नहीं दी जा सकती और इससे केस प्रभावित हो सकता है। वहीं कंगना रनौत के दफ्तर को तोड़े जाने के मामले में संजय राउत के वकील ने कहा कि वे इस मामले में बाद में हलफनामा दायर करेंगे। खेल की खबरों की ओर रुख कर लेते हैं। गत विजेता लिवरपूल ने इंग्लिश प्रीमियर लीग में अपने शानदार प्रदर्शन का सिलसिला जारी रखते हुए लगातार तीसरी जीत हासिल कर ली है। सोमवार को खेले गए मुकाबले में लिवरपूल ने एक गोल से पिछड़ने के बाद शानदार वापसी करते हुए आर्सेनल को तीन एक से हराने में सफलता पाई। आर्सेनल ने 25वें मिनट में हुए गोल की मदद से मुकाबले में बढ़त बना ली। हालांकि तीन मिनट बाद ही लिवरपूल ने वापसी की और सादियो माने ने गोल कर मुकाबले को एक एक से बराबर कर दिया। मैच के चौंतीसवें मिनट में रॉबर्टसन ने आर्नल्ड से मिले पास पर गोल कर लिवरपूल को मैच में दो एक से आगे कर दिया। मैच खत्म होने के कुछ देर पहले ही लिवरपूल के लिए पहला मुकाबला खेल रहे डियागो जोटा ने गोल कर टीम की तीन एक से जीत तय कर दी। लीग में लिवरपूल की ये तीन मैच में तीसरी जीत है। इसी के साथ वो लीग में दूसरे स्थान पर पहुंच गई है। इसी के साथ इस विशेष बुलेटिन में इतना ही। मुझे और मनीषा को दीजिए इजाजत। दो गज दूरी बनाए रखें और अपने मुंह को हमेशा ढक कर रखें। नमस्कार।
समाचार के सह प्रायोजक थे वंडर सीमेंट, एक परफेक्ट शुरुआत।